यूट्यूबर कामिनी की अभी बहुत ही हालत ख़राब चल रही है क्योंकि उनकी बेटे जो कि धनुआ, उनकी बहुत ही ज़्यादा तबीयत ख़राब है। इस वजह से कामिनी बहुत ही ज़्यादा परेशान है। कुछ दिन पहले इनके घर में बहुत अच्छा माहौल था, सारे कंट्रोवर्सी छोड़ के ये धनवी का बर्थडे सेलिब्रेट किए और एक एक फैमिली साथ में नज़र आए, क्योंकि बच्चे हो या बुज़ुर्ग हो, जब घर में ये रहते हैं तो फैमिली सब कुछ छोड़ के एक साथ आ ही जाती है, क्योंकि बात बच्चों की होती है और बच्चे तो सभी को प्यारे होते हैं। उसके बाद बर्थडे सेलिब्रेशन के बाद इनके बेटे की अचानक तबीयत ख़राब हो गई, जिस वजह से ये काफ़ी परेशान चल रही हैं। धनवी के बर्थडे पे कामिनी ने बहुत प्यारा सा फ्रॉक दिया था धनवी को, लेकिन निक्कू के चैनल पे बहुत ज़्यादा ऐसा कमेंट आ रहा है कि धनवी को जो उसकी बड़ी मम्मी ने ड्रेस दिया था बर्थडे पे, वो तुमने क्यों नहीं पहनाया, तुम्हें बेटा नहीं है इसलिए तुम्हें जलन होती है, हर समय मुंह बनाए रखते हो और कामिनी से तुम इस वजह से जलती हो क्योंकि तुम्हें बेटा नहीं है। तो इस पे निक्कू ने रिएक्ट किया क्योंकि वो हर वक्त कमेंट को जाने दो जाने दो ऐसा करते रहती हैं, बोलते रहती हैं कि मुझे इनके मुंह नहीं लगना। और बात भी सही है, ये कोई बोलने की बात नहीं है। अगर आपकी भी बेटी होगी और बेटा नहीं होगा तो क्या आप उसे कम प्यार दोगे? बच्चे तो बच्चे होते हैं, वो बेटा हो चाहे बेटी हो। तो ऐसी मानसिकता वाले लोग अभी भी हमारे समाज में हैं। तो मुझे भी ये कमेंट पसंद नहीं आया, ऐसा कमेंट पर्सनली नहीं करना चाहिए। एक घर के दो बच्चे हैं तो जाहिर सी बात है बेटा भी है बेटी भी है, दोनों के हैं। इसमें देवरानी और जेठानी की झगड़े के बीच में बच्चों को नहीं लाना चाहिए और ऐसे कमेंट नहीं करना चाहिए। इस कमेंट से निक्कू काफ़ी अपसेट हुई और उन्होंने एक वीडियो बनाया कि आज मैं इस कमेंट का मतलब रिप्लाई करूंगी, ऐसे let go करने से लोग बाज नहीं आ रहे। इन्होंने तो कुछ दिन पहले कुछ लोगों पे लीगल एक्शन भी लिया है, वो यूट्यूब के थ्रू ही लिया है। और इनके जो रिएक्शन चैनल वाले हैं जो इनके खिलाफ नेगेटिव बोलते हैं या दो चार लोग हैं जो बहुत ज़्यादा नेगेटिव कमेंट करते हैं निक्कू पे, उनके खिलाफ इन्होंने लीगल एक्शन भी लिया था। तो अब काफ़ी नेगेटिव कमेंट कम हुए हैं इनके व्लॉग के सेक्शन में, तो अब अच्छे अच्छे कमेंट आ रहे हैं। तो किसी के लिए भी बुरा बोलने का कोई मतलब नहीं बनता। हम सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे है, जो हमें दिखेगा हम बस वही बोलेंगे। जो हमारे यूट्यूबर्स हमें दिखाते हैं, हमें जो समझ में आता है जिसके बारे में हम अपना रिएक्शन देते हैं। मेरी वीडियो अगर आपको अच्छी लगती हो तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, बने रहिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।